नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज का क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, तो आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों पास भी शेयर कर दें, क्योंकि जब तक आप हमें सपोर्ट नहीं करिएगा तो हम आगे नहीं जा सकते। और हम जिस तरह से आपको सपोर्ट कर रहे हैं उसी तरह से आपको भी हमें सपोर्ट करना होगा। तो दोनों हम लोग मिलकर आगे जाएंगे तो बहुत ही मज़ा आएगा। और चैनल पर नए तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। वहाँ अगर आप नहीं जा पाते तो आप जिस तरह से प्लेलिस्ट में जाते हैं उसी तरह से और आगे जाइए तो आएगा एक अवार्ड। अवार्ड के आप नीचे जाइए तो मिलेगा टेलीग्राम। टेलीग्राम पे जैसे ही क्लिक करिएगा, जिस तरह का टेलीग्राम का लोगो रहता है उसी तरह का रहेगा टेलीग्राम। जैसे ही उस पर क्लिक करिएगा तो आप सीधा टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा। ज्वाइन होने से वहाँ ये फ़ायदा कि जो भी हम आपको यहाँ पढ़ाते हैं कंटेंट, वहाँ आपको हम नोट प्रोवाइड कर देते हैं, यानी बिल्कुल हम नोट करते हैं कॉपी पे और वहाँ आपको पीडीएफ के द्वारा प्रोवाइड कर देते हैं, जिससे आप आराम से उतार सकते हैं। और जो भी पॉइंट रहता है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट, ये नहीं कि आपको कुछ भी प्रोवाइड कर दे और कुछ भी एग्जाम में पूछ लेगा, ऐसा नहीं, हम आपको वही प्रोवाइड करते हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होता है, तो वहाँ आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है, वहाँ से आप आराम से उतार लीजिएगा। यहाँ अगर आप आराम से सुनिएगा तो ज़्यादा समझ में आएगा, लेकिन अगर आप उतारने में रहिएगा तो उतना समझ में नहीं आएगा। आपको सिर्फ यहाँ क्या करना है, आराम से समझना है। और चैनल पर नए हैं तो एक बार आप लास्ट तक वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं उस कंटेंट में क्या दम होता है। तो आइए हम लोग सीधा वीडियो को शुरू करते हैं और इससे एक नंबर एकदम कन्फर्म एग्जाम में छपेगा इससे रिलेटेड, क्योंकि आज हम लोग इसको करने वाले हैं पोस्टमार्टम, प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध। तो सबसे पहले आया कि प्लासी का युद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी और डॉट के बीच हुआ। मतलब आपको बताना है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है और किसके बीच प्लासी का युद्ध हुआ। तो हम लोग सीधे ये भी बोल सकते हैं प्लासी का युद्ध किसके बीच हुआ, अंग्रेज और किसके बीच, ये भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको नोट पॉइंट करके देना यहाँ प्लासी का युद्ध, कौन सा युद्ध, प्लासी का युद्ध, प्लासी का युद्ध। और देखिए हम मेहनत करके आपको बिल्कुल हैंड से लिखते हैं, अपने हाथों के द्वारा आपको लिखकर पढ़ाते हैं, तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है राइटिंग में, तो आपको यहाँ एडजस्ट करना होगा। और आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दिया जाता है इसका पीडीएफ, तो आप वहाँ से उतारिएगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो आप थोड़ा यहाँ एडजस्ट करिएगा, क्योंकि हैंड से हम आपको मेहनत करके बिल्कुल पढ़ाते हैं, तो आप ही एक दूसरे का सपोर्ट करेंगे तो ही आगे जाएंगे हम लोग दोनों, तो दोनों साथ साथ मिलकर जाएंगे आगे तो और भी मज़ा आएगा। तो ये हम लोग सीधा इसको जानते हैं कि क्या है प्लासी का युद्ध।
प्लासी का युद्ध। तो प्लासी का युद्ध से क्या क्या पॉइंट पूछे, ऐसा नहीं कि सिर्फ यहाँ पूछ दिया कि प्लासी का युद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके बीच हुआ था, तो एग्जाम में यही नहीं पूछ सकते, ये भी पूछ सकता कि कब हुआ, किसके किसके बीच हुआ, नेतृत्व किसने किया अंग्रेज का, और कौन था, किसने हारा किसने जीता, इससे क्या असर पड़ा भारत में, तो सारा पॉइंट हम लोग जानेंगे। तो जैसे मैं प्लासी का युद्ध, तो सबसे पहला पॉइंट आता प्लासी का युद्ध से कि प्लासी का युद्ध हुआ कब, प्लासी का युद्ध कब हुआ। तो प्लासी का युद्ध तेईस जून, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। तो आपको छोटा डेट अगर याद नहीं रखना रहता उतना, कभी कभी पूछ देता, इसलिए हम आपको लिखा दे रहे, लेकिन आपको छोटा डेट याद उतना नहीं रखना। सत्रह सौ सत्तावन आप याद रखिएगा, प्लासी का युद्ध कब हुआ, सत्रह सौ सत्तावन में। दूसरा पॉइंट लिखिएगा, किसके किसके बीच हुआ, रॉबर्ट क्लाइव, यानी हम लिख सकते हैं क्लाइव, हम यहाँ शॉर्ट में लिखेंगे क्योंकि इसका पीडीएफ तो प्रोवाइड आपको कर दिया जाएगा। क्लाइव, क्लाइव और किसके बीच हुआ, और सिराजुद्दौला। तो देखिए दो नाम आपको मिलेगा एक ही तरह का, एक है सिराजुद्दौला, एक है शुजाउद्दौला। तो सिराजुद्दौला जो है प्लासी का युद्ध में था और शुजाउद्दौला बक्सर का युद्ध में। सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला, तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं करिएगा, सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला क्लाइव और किसके बीच हुआ था, सिराजुद्दौला के बीच, जिसमें से क्लाइव जीता और सिराजुद्दौला हार गया। इसका कहने का मतलब ये जीत गया और ये क्या हो गया, हार हो गया। यानी आपसे पूछेगा कि प्लासी का युद्ध में किसने जीता, क्लाइव ने जीता, और हारा किसने, सिराजुद्दौला। यहां से ही स्टार्ट होता है बंगाल का गवर्नर जनरल, बंगाल का गवर्नर जनरल क्या स्टार्ट होता है, बंगाल का गवर्नर जनरल। तो ये जो क्लाइव है, रॉबर्ट क्लाइव, बंगाल का प्रथम गवर्नर, गवर्नर जनरल अभी नहीं बनता है, सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आएगा, उसके बाद बनेगा बंगाल का गवर्नर जनरल, अभी रहेगा सिर्फ गवर्नर। तो आपसे पूछेगा कि बंगाल का प्रथम गवर्नर किसे बनाया गया, तो प्लासी का युद्ध कौन जीता, रॉबर्ट क्लाइव। तो रॉबर्ट क्लाइव को बंगाल का प्रथम गवर्नर बनाया गया। आपको खासा ध्यान देना है गवर्नर और गवर्नर जनरल पे, कि गवर्नर पूछ रहा है या गवर्नर जनरल पूछ रहा है। तो गवर्नर पूछेगा तो हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव, तो लिखेंगे क्लाइव बंगाल का प्रथम गवर्नर, बंगाल का प्रथम गवर्नर, तो बंगाल का प्रथम गवर्नर पूछेगा तो क्या बताइएगा? रॉबर्ट क्लाइव। और ये रॉबर्ट जो क्लाइव रहता है बंगाल का प्रथम गवर्नर कितने वर्षों के लिए रहता है? टोटल ये जो बंगाल का गवर्नर रहता है पांच वर्षों के लिए रहता है। कितने वर्षों के लिए रहता है? पांच वर्षों के लिए। तो ये नहीं पूछेगा, लेकिन आपको हम बता दे रहे कभी कभी पूछ लेता है। तो बंगाल का प्रथम गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव कब से कब तक रहता है? तो सत्रह सौ सत्तावन में जीता प्लासी का युद्ध, तो सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ तक रहता है इसका प्रथम कार्यकाल। और जो दूसरा कार्यकाल रहता है सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ तक, तो दो वर्ष यहाँ रहता है और तीन वर्ष यहाँ, टोटल मिला के कितने वर्षों के लिए रहता है? पांच वर्षों के लिए। और रॉबर्ट क्लाइव ने ही द्वैध शासन लगाया। द्वैध शासन, द्वैध शासन, द्वैध शासन कहने का मतलब क्या होता है? द्वैध शासन कहने का मतलब है दो लोगों का अधिकार। द्वैध शासन कहने का मतलब दो लोगों का अधिकार। जैसे मैं जिस तरह से घर में आप देखिएगा तो घर में भी दो लोगों का अधिकार है, मम्मी और एक पापा। तो उसी तरह से दो लोगों का अधिकार, यही क्या था? द्वैध शासन। तो द्वैध शासन किसने लगाया? तो रॉबर्ट क्लाइव। कब लगाया था? सत्रह सौ पैंसठ में। और कब से कब तक द्वैध शासन था? तो सत्रह सौ पैंसठ से लेकर बहत्तर तक। और अगर पूछेगा हटा किसने दिया इसको, द्वैध शासन को समाप्त, तो अगर पूछ लेगा कि समाप्त किसने कर दिया द्वैध शासन को, तो समाप्त किसने किया? Warren Hasting. Warren Hasting, Warren Hasting, Warren Hasting इसको समाप्त कर दिया। वारेन हेस्टिंग इसको समाप्त कर दिया। सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आता है, उसके द्वारा द्वैत शासन को समाप्त कर दिया जाता है वारेन हेस्टिंग के द्वारा। और जो वारेन हेस्टिंग रहता है, आपको बार बार कह रहे इससे एक दो नंबर आपके एग्जाम में कंफर्म रहेगा। आपको सिर्फ क्या करना रहता है, सिर्फ आप मेरे साथ जुड़े रहिए, आपको सारा करा देंगे, रिवीजन भी हो जाएगा। और हम लोग जो भी हम कोशिश करते हैं कि आपको मैक्सिमम पॉइंट बताया जाए जिससे आपका एग्जाम क्रैक हो जाए। ये नहीं कि आपको सिर्फ आंसर बता दे तो आंसर में वही नहीं पूछा जा सकता, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो वारेन हेस्टिंग को हम लोग कहते हैं बंगाल का अंतिम गवर्नर। ध्यान दीजिएगा, बंगाल का अंतिम गवर्नर, बंगाल का अंतिम गवर्नर, बंगाल का अंतिम गवर्नर पूछेगा तो वॉरेन हेस्टिंग, और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल पूछेगा तो वॉरेन हेस्टिंग, क्योंकि जो अंतिम बनेगा वो उसी को बना दिया जाता है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल। बंगाल का प्रथम, यहां से अब जुटेगा गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल। तो पूछा बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो वारेन हेस्टिंग, और बंगाल का अंतिम गवर्नर पूछेगा तो वारेन हेस्टिंग। और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा बनाया गया बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल किसको, तो वारेन हेस्टिंग को। इतना आपको ध्यान देना जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अगर पूछा प्लासी का युद्ध कब हुआ, सत्रह सौ संतानवे में, किसके बीच हुआ, तो क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच, जिसमें क्लाइव जीता सिराजुद्दौला हारा। शुजाउद्दौला है एक, एक सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला किस युद्ध में रहेगा, बक्सर का युद्ध, उसको भी अभी बता रहे हैं। बंगाल का प्रथम गवर्नर किसे बनाया गया, क्लाइव को। प्रथम जो इसका कार्यकाल रहता है सत्रह सौ सत्तावन से साठ तक, और दूसरा कार्यकाल सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ तक। द्वैत शासन किसने लगाया, द्वैत शासन किसने लगाया, तो रॉबर्ट क्लाइव ने सत्रह सौ पैंसठ में, और कब से कब तक रहा, सत्रह सौ पैंसठ से बहत्तर तक। और समाप्त किसने किया इसको, वारेन हेस्टिंग ने। और वारेन हेस्टिंग को हम लोग क्या कहते हैं, बंगाल का अंतिम गवर्नर और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल। तो बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, वारेन हेस्टिंग। और ये भी पूछ सकता भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, तो वो भी अलग है, और भारत का प्रथम वाइसराय वो भी अलग है। तो ये सब आपको सारा ध्यान देना कि क्या पूछ रहा प्रश्न में, आपको हड़बड़ी में नहीं मारना, आराम से प्रश्न को पढ़ना और बिल्कुल आंसर लगाना है। तो अगर पूछेगा कि बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल, तो उसको भी नोट पॉइंट कर लीजिए, तो कंफ्यूजन नहीं करिएगा। बंगाल का, बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल, बंगाल का अंतिम governor general Lord William Bentinck, Lord William Bentinck, Lord William Bentinck.
लॉर्ड विलियम, कभी कभी बेंटिंग लॉर्ड विलियम बेंटिंक याद रखिएगा। ये क्या था? बंगाल का अंतिम governor general Lord William Bentinck, और इसी को हम बोलते हैं भारत का प्रथम गवर्नर जनरल। तो अब इसमें कंफ्यूजन नहीं करिए, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल। तो अगर पूछेगा बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल तो वारेन हेस्टिंग, और भारत का पूछेगा प्रथम तो विलियम बेंटिंक। 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया जाता है कौन? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ये हो गया। अब आइए हम लोग देखते हैं प्लासी, तो हो गया बक्सर का युद्ध। बक्सर के युद्ध से क्या क्या पूछेगा। और एक पॉइंट याद है कि द्वैध शासन का जनक किसे कहा जाता है, तो ये अलग प्रश्न है। द्वैध शासन लगाया किसने? तो रॉबर्ट क्लाइव ने। समाप्त किसने किया? वारेन हेस्टिंग। और पूछेगा जनक किसे कहा जाता है? लियो कार्टिस। तो यहां नोट कर लीजिएगा, लियो कार्टिस को जनक लियो कार्टिस, लियो कार्टिस, लियो कार्टिस को क्या कहा जाता है? द्वैत शासन का जनक। तो ये हो गया। अब हम लोग देखते हैं बक्सर का युद्ध। बक्सर का युद्ध जो भी पॉइंट लिखा रहे हैं इसका नोट आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बक्सर का युद्ध, बक्सर का युद्ध होता कब है? 1764 में, 22 अक्टूबर 1764 को। किसके बीच होता है? अंग्रेज। और अंग्रेजों की तरफ, अंग्रेजों की तरफ से कौन नेतृत्व करता है? हेक्टर मुनरो। कोस्ट में करके लिख लीजिए, हेक्टर मुनरो। और संयुक्त सेना, संयुक्त सेना में कौन कौन था? संयुक्त सेना मीर कासिम, मीर कासिम, मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला, अवध के नवाब शुजाउद्दौला, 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 अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, शाह आलम सेकेंड यानी द्वितीय, शाह आलम द्वितीय। और इलाहाबाद के संधि होता है इसके बाद कौन सा संधि होता है? इलाहाबाद की संधि। तो सबसे पहले इसमें जाने कि हारा कौन और जीता कौन। तो जो संयुक्त सेना देख रहे हैं, संयुक्त सेना क्या हो गया? हार गया, और अंग्रेज जो जीत गया। और यहीं से स्टार्ट होता है क्या? वास्तविक शासन। तो प्रश्न पूछेगा भारत में अंग्रेजों की वास्तविक सत्ता कब से स्थापित हुई? तो सत्रह सौ चौसठ के जो बक्सर का युद्ध था इसके बाद से। तो किस युद्ध के बाद पूछेगा? तो बक्सर का युद्ध के बाद अंग्रेजों का वास्तविक सत्ता भारत में स्थापित हो गया। किस युद्ध के बाद? बक्सर का युद्ध। बक्सर का युद्ध वास्तविक, तो ये हो जाएगा। तो इसमें जीता कौन? अंग्रेज। और अंग्रेज की तरफ से नेतृत्व कौन कर रहा था? हेक्टर मुनरो। और संयुक्त सेना में कौन था? मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय। और इलाहाबाद के संधि जो प्रथम संधि होता है बारह अगस्त, बारह अगस्त सोलह सॉरी सत्रह सौ पैंसठ को, बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को प्रथम संधि होता है। किसके बीच होता है? शाह आलम द्वितीय और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। और जो द्वितीय संधि होता है चार दिन बाद यानी सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को शुजाउद्दौला और अंग्रेजों के बीच। तो इसको नोट करिए, इसका नोट आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, वहां से आप उतार लीजिएगा, क्योंकि सारा पॉइंट यहाँ लिखाएंगे तो ज़्यादा एक ही प्रश्नों को हम ज़्यादा देर तक एनालिसिस नहीं कर सकते। तो ये हो गया पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है। लेकिन पूछेगा बक्सर के युद्ध के समय गवर्नर कौन था? गवर्नर कौन था? तो वेंसेटायर, वेंसी, वेंसेटायर, लॉर्ड वेंसीटायर, वेंसेटायर पूछो बोले लॉर्ड वेंसीटायर। ये था बक्सर के युद्ध के समय गवर्नर कौन था? वेंसीटायर। और इसमें प्रश्न पूछेगा जो प्लासी का युद्ध हुआ इसके समय मुगल बादशाह कौन था? आलमगीर द्वितीय। इसको नोट करिए, आलमगीर आलमगीर द्वितीय। कौन था? आलमगीर द्वितीय यानी सेकेंड। मुगल बादशाह कौन था? शाह आलमगीर द्वितीय। इसको नोट कर लीजिएगा। तो ये पॉइंट है जो एग्जाम में पूछा जाएगा। तो इसका आंसर जो होगा, पूछ रहा कि प्लासी का युद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी और डॉट के बीच हुआ, तो ये तो अब आसान है। बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला क्या था? तो बंगाल का नवाब था, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड। एक पूछ लेता वांडीवास का युद्ध, वांडीवास, वांडीवास, वांडीवास का युद्ध एक कब हुआ था? 1760 में। तो तीनों को अरेंज करने के लिए पूछ देता कभी कभी क्रम में, तो इसलिए आपको बता दें वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? 1760 में। तो प्लासी का युद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी और डॉट के बीच हुआ, तो बंगाल के नवाब कौन था? सिराजुद्दौला। और सुराजुद्दौला किसमें था? सिजाउद्दौला और सुराजुद्दौला। सुराजुद्दौला था बक्सर के युद्ध और सिराजुद्दौला प्लासी का युद्ध। अगला प्रश्न पे चले। महाराजा जयसिंह द्वितीय ने इनमें से किस शहर में जंतर मंतर का निर्माण नहीं करवाया था? जो महाराजा जयसिंह द्वितीय थे, कितने जंतर मंतर मतलब खगोल वेधशाला कितने बनवाए थे? फाइव, टोटल फाइव। फाइव में अगर नोट करिएगा तो पहला, पहला नहीं नोट करिएगा जयपुर, इसमें कौन कौन शामिल था फाइव में? जयपुर, दिल्ली, वाराणसी, बारह, वाराणसी, वाराणसी, देखिए क्या जयपुर, दिल्ली, वाराणसी, उज्जैन, उज्जैन और मथुरा, और एक कौन सा था? मथुरा।
मथुरा। मथुरा। देखिए, जयपुर, दिल्ली, वाराणसी, उज्जैन, मथुरा। तो पांच वेधशालाओं का निर्माण किया गया किसके द्वारा? स्वयं महाराजा जयसिंह द्वितीय के द्वारा। महाराजा जयसिंह द्वितीय ने इनमें से किस शहर में जंतर मंतर का निर्माण नहीं करवाया? तो कहाँ नहीं करवाया? इलाहाबाद में, इलाहाबाद में। और कहाँ कहाँ था? जयपुर में था, दिल्ली में था, वाराणसी, उज्जैन और मथुरा। तो अगला प्रश्न पर चलते हैं। डॉट के अनुसार ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारतीय शासकों को अपनी स्वतंत्र सशस्त्र सेनाएं रखने की अनुमति नहीं दी गई थी, यह प्रश्न बताया गया था। तो उसमें था सहायक संधि प्रणाली। तो सहायक संधि किसने शुरू किया? सहायक संधि किस गवर्नर जनरल के द्वारा शुरू किया गया? सहायक संधि किस गवर्नर जनरल के द्वारा शुरू किया गया? तो लॉर्ड वेलेजली। कौन था? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। प्रश्न पूछेगा तो इसको नोट करिए, वेलेजली, वेलेजली के द्वारा शुरू किया गया। और लॉर्ड वेलेजली को बंगाल का शेर कहा जाता था। क्या कहा जाता था? बंगाल का शेर। तो प्रश्न पूछेगा कि बंगाल का शेर किसे कहा जाता था? तो लॉर्ड वेलेजली को। तो थोड़ा पानी पीते इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। तो लॉर्ड वेलेजली शुरू किया था सहायक संधि, और कब शुरू किया था? सत्रह सौ अंठानवे में। सहायक संधि सबसे पहले किसने स्वीकार किया? सहायक संधि सबसे पहले किसने स्वीकार किया और कब किया? सत्रह सौ अंठानवे। तो आप बताइए कि जो सहायक संधि था सबसे पहले किसने स्वीकार किया? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि इसका नोट आपको प्रोवाइड कर दिया गया टेलीग्राम चैनल पे। बहुत पहले इसका टॉपिक आपको बताया गया और नोट प्रोवाइड कर दिया गया। तो आप चैनल पर नए हैं तो आप जरूर वहां ज्वाइन करिए और वहां से आप इसको नोट कर लीजिएगा और आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सहायक संधि सबसे पहले किसने स्वीकार किया। और व्यापकत्व का सिद्धांत ये क्या था? यानी हड़प नीति। व्यापकत्व का सिद्धांत या हड़प नीति किसने लागू किया? लॉर्ड डलहौजी। और इसी के समय में प्रथम बार रेल सेवा शुरू होता है, यानी रेल सेवा शुरू होती है कब? कब होता है? अठारह सौ तिरपन। इसको याद रखिएगा, अठारह सौ तिरपन में।
प्रथम बार रेल सेवा शुरू होती है। और अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह एक्ट ईश्वरचंद विद्यासागर के, के सहयोग से, मतलब ईश्वरचंद विद्यासागर जुड़े हुए थे विधवा पुनर्विवाह से। और विधवा पुनर्विवाह एक्ट कब का था? अठारह सौ छप्पन का। उस समय के कौन था गवर्नर जनरल? तो लॉर्ड डलहौजी। और इसी के समय में अठारह सौ तिरपन में प्रथम बार ट्रेन चला मुंबई से थाने, डिस्टेंस कितना था? चौंतीस किलोमीटर। और व्यापकत्व का सिद्धांत बोलिए, हड़प नीति बोलिए, किसने किया? तो लॉर्ड डलहौजी। और एक है फूट डालो राज करो की नीति अंग्रेजों के द्वारा किया गया था, फूट डालो राज करो। इसका कहने का मतलब है, जैसे मान लीजिए घर में क्या होता है कि कोई भी बाहर से दो चार बात कह दिया कि वैसा, और हम लोग बीच में अपने मतलब लड़ो और दोनों अपने लड़के क्या अलग अलग हो जाओ, तो वही क्या हो गया, फूट डालो राज करो की नीति। इसका कहने का मतलब कि दो भाई है, मान लीजिए दो भाई, एक भाई को किसी ने बोल दिया कि ये है जो ये कर रहा है वो कर रहा है, मतलब कुछ भी मतलब समझा दिया तो, तो मानेगा है नहीं, तो नहीं मानेगा तो क्या होगा, अपने में हम लोग लड़ेंगे और अपने में लड़ेंगे तो क्या होगा, अलग अलग हो गए, तो अलग अलग हो गए तो क्या हुआ, फूट डालो और राज करो। और जब हम लोग अलग अलग हो जाते तो अंग्रेज क्या करता था, आसानी से उसको मतलब कब्जा कर लेता था। तो फूट डालो और राज करो की नीति किसके द्वारा शुरू किया गया? अंग्रेजों के द्वारा। किसका नीति था? अंग्रेजों का। सिर्फ आपको इतना ध्यान देना है कि ये किसका नीति था, तो अंग्रेजों का। <clears throat> अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मुगल शासक उसके शासनकाल के दौरान भारत आने वाला विदेशी यात्री के आधार पर सही तौर पर सुमेलित है? तो सही तौर पर सुमेलित है तो विलियम हॉकिंस, ये विलियम हॉकिंस सुमेलित है। बताइए, सर थॉम, सर थॉमस रोय। और ये जो आंसर दे रहा मनुची, मनुची औरंगजेब के ही शासनकाल में आया, ये तो सही है, लेकिन सर थॉमस और विलियम जो हॉकिंस देख रहे हैं ये किसके शासनकाल में है? तो जहांगीर। ये किसके शासनकाल में आया? तो जहांगीर के। ये किसके शासनकाल में आया था? जहांगीर के शासनकाल में। किसके शासनकाल में आया? जहांगीर के शासनकाल में। इसको नोट करिए, वन मिनट।
ये जहांगीर के शासनकाल में आया था। तो आपसे पूछेगा प्रश्न, सीधा प्रश्न पूछा कि विलियम हॉकिंस किसके शासनकाल में भारत आया या किसके दरबार में? तो जहांगीर, सर थॉमस, जहांगीर और दो अंग्रेज हैं जो पूछेगा। तो और दो अंग्रेज कौन है? जो दो अंग्रेज और भी है उसमें से एक है विलियम फिंच और एक है एडवर्ड टेरी। विलियम फिंच और एडवर्ड टेरी। विलियम फिंच नाम याद रखिए, लिख दे रहे विलियम फिंच। कौन था? विलियम फिंच और एक था टेरी। तो आपको शॉर्ट में याद रखना फिंच और टेरी, क्योंकि एग्जाम में बनाना आपको पूरा नाम याद नहीं रखना। तो फिंच और टेरी, हॉकिंस और रॉय, हॉकिंस, रॉय, फिंच, टेरी, ये सब किसके दरबार में है? तो जहांगीर के दरबार में, यानी शासनकाल में। तो यहाँ जो मनुची है औरंगजेब के शासनकाल में आया। और जहांगीर को हम लोग क्या कहते हैं? मुगल काल जो चित्रकला जो है, चित्रकला मुगल काल में चित्रकला किसके शासनकाल में चरम उत्कर्ष पे था? <clears throat> तो किसके शासनकाल में चरम उत्कर्ष पे था? जहांगीर के शासनकाल में। लेकिन नोट में लिखेगा कि स्थापत्य कला का स्वर्ण काल, स्थापत्य कला का स्वर्ण काल किस के शासनकाल को कहा जाता था? तो शाहजहां। अगर पूछेगा चित्रकला का चरम उत्कर्ष किसके शासनकाल में था, किस मुगल जो शासक था किसके शासनकाल में था? तो जहांगीर। लेकिन यही प्रश्न पूछेगा स्थापत्य कला का स्वर्ण काल किसके शासनकाल को कहते थे? शाहजहां। तब टेंशन नहीं लीजिए, इसका नोट आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न चलते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। और जो एक है अकबर, तो अकबर के बीच कौन सा युद्ध हुआ था पानीपत का? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का संवैधानिक निकाय नहीं है? क्योंकि आपको वो सब पढ़ा दिया गया, पानीपत का युद्ध, हड़प नीति और सहायक संधि, ये सब सारा आपको पढ़ा दिया गया, इसलिए आपको हम बोल रहे हैं कि आपको आंसर जो देना है कमेंट बॉक्स में देना है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का संवैधानिक निकाय नहीं है? संवैधानिक निकाय कहने का मतलब है संविधान में इसके बारे में नहीं चर्चा है, मतलब नहीं बताया गया, मतलब इसके बारे में संविधान में नहीं बताया गया, वही क्या होता है संवैधानिक निकाय नहीं है। बाकी तीन के बारे में संविधान में बताया गया है, और जो एक ऐसा ऑप्शन होगा जिसके बारे में संविधान में नहीं बताया गया, तो ये भी आपको बताया गया, लेकिन आप ध्यान नहीं दिए होंगे। आर टी आई हम आपको बताए थे, R T I right to information, R T I राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना का अधिकार, R T I, right to information, सूचना का अधिकार, ये जो अधिनियम था 2005 का था, इसी के द्वारा केंद्रीय सूचना आयोग, केंद्रीय सूचना आयोग का गठन किया गया। तो इसका जो उल्लेख संविधान में नहीं है। और आपको आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है कि बजट शब्द का किस अनुच्छेद में उल्लेख है, या तो आप ये बताइए कि बजट शब्द का संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख किया गया। इसका आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में। भारत के नियंत्रक एवं महापरीक्षा महालेखा परीक्षक ये किस अनुच्छेद में? 148। भारतीय चुनाव आयोग 324, 324। राज्य लोक सेवा आयोग ये 315 के वन, इसी में बताया 315 के वन में बताया संघ लोक सेवा आयोग, जिसको हम बोलते हैं यूपीएससी, और राज्य लोक सेवा आयोग कहने का मतलब है राज्य लोक सेवा आयोग, इसका कहने का मतलब जो भी स्टेट पीसीएस होता है उसका। और संघ लोक सेवा आयोग के बारे में बताया गया 315 के वन में, और इसी में बताया गया राज्य लोक सेवा के बारे में, यानी राज्य लोक सेवा आयोग के बारे में चर्चा। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। पूछा कौन नहीं है संवैधानिक निकाय, तो बाकी जो तीन संवैधानिक निकाय है, लेकिन केंद्रीय सूचना आयोग यह क्या है, अधिनियम के द्वारा बना। आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन यानी सूचना का अधिकार अधिनियम कब का था, 2005 का। तो डायरेक्ट पूछ लेगा सीधा प्रश्न है, जो अधिनियम था कब का था, तो इसको आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित कोशिकांगों में से किसे कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आप सीधा याद रखिएगा, आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है, लाइसोसोम को। लाइसोसोम और माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा घर के नाम से जाना जाता है। क्या बोलते हैं, ऊर्जा घर या ऊर्जा गृह, ऊर्जा घर। और क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, पत्ते हरे, पत्ते हरे, यानी क्लोरोफिल के कारण पत्ते हरे होते हैं, उसमें क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट। और यहाँ पूछेगा प्रोटीन का फैक्ट्री किसे कहा जाता है, प्रोटीन का फैक्ट्री, इसको भी नोट करिए, प्रोटीन का फैक्ट्री तो ये क्या होगा? राइबोसोम, राइबो राइबोसोम प्रोटीन का फैक्ट्री। लाइसोसोम आत्मा क्या घाती थैली, और यानी आत्महत्या का थैली किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को। और ऊर्जा घर माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया और प्रोटीन का फैक्ट्री राइबोसोम को। अगला प्रश्न चलते हैं। भारत सरकार की प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? ये कल ही बताया गया आंसर इसका। इसका आंसर क्या होगा? हेराड डोमर मॉडल। और जो प्रथम पंचवर्षीय योजना था उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर छप्पन, यानी उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ, उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन। दूसरा कब से था? उन्नीस सौ छप्पन से <clears throat> इकसठ, और तीसरा उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ, और उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर तक योजना क्या रहता? अवकाश रहता। इसमें आता एक वर्षीय योजना, और इसी को हम जानते हैं हॉलीडे के नाम से। तो आपसे पूछेगा हॉलीडे यानी योजना अवकाश कब से कब तक रहा? तो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उनहत्तर तक। कितनों वर्ष के लिए था? तीन वर्षों के लिए था। और जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना था यह किस मॉडल पर आधारित था? पीसी महालनोबिस, पीसी महालनोबिस। तो इसको नोट कर लीजिएगा, पहला और दूसरा दोनों याद रखिएगा। भारत के राष्ट्रपति किस समुदाय के दो सदस्यों को लोकसभा के लिए मनोनीत करते हैं? तो लोकसभा में दो सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। तो हम आपको बताए थे सरला, सरला स से संसद, संसद, र से राज्यसभा, राज्यसभा, लोकसभा। ते अनुच्छेद होगा सेवेंटी नाइन यानी उनासी, अस्सी और इक्यासी। अनुच्छेद उनासी में संसद के बारे में बताया गया, अस्सी में राज्यसभा के बारे में बताया गया, इक्यासी में लोकसभा के बारे में बताया गया। और लोकसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा? दो सदस्यों को। देखिए यहाँ पे नोट करके लिखिएगा, संसद, संसद में आएगा एक लोकसभा एक राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा।
राज्यसभा, लोकसभा में दो सदस्यों को, राज्यसभा में बारह सदस्यों को। तो आपको याद रहा लो, लो और का दो अक्षर से मिलकर बना दो, और राज्यसभा में बारह, और टोटल मिलाकर चौदह। तो अगर पूछेगा संसद में, संसद में कहने का मतलब लोकसभा और राज्यसभा दोनों को मिलाकर बताना है। तो अगर पूछा जाएगा कि संसद में राष्ट्रपति के द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है तो चौदह, लेकिन पूछेगा लोकसभा में तो दो, राज्यसभा में बारह। तो इसका जो राइट आंसर होगा option number C, Anglo Indian. निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले आजाद हिंद फौज के गठन की कल्पना की थी? तो मोहन सिंह। और स्थापना किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस, उन्नीस सौ उन्नीस सौ तैंतालीस में आजाद हिंद फौज की स्थापना। इसको एक बार आप चेक, चेक कर लीजिएगा, ये जो डेटा है उन्नीस सौ तैंतालीस, आई होप कि ये सही होगा, लेकिन इसको आप एक बार चेक कर लीजिएगा। और हम आपको शायद कल आपको देख रहे थे वीडियो, तो उसमें बता दिए थे चौबीस अक्टूबर यूएन का स्थापना, तो चौबीस अक्टूबर तो सही है, लेकिन उसमें होगा उन्नीस सौ पैंतालीस, हम आपको चौवालीस बता दिए थे, तो उसको भी सुधार लीजिएगा। तो कभी-कभी मिस्टेक हो जाता है तो उसको आपको हम बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो इसके लिए आपको कुछ भी टेंशन नहीं लेना। ट्रिप्स अनुबंध के माध्यम से जियोग्राफिक इंडिकेटर टैग के तहत टैग किया जाने वाला पहला भारतीय उत्पाद कौन सा था, यानी कौन सा है? तो सिंपल पूछ रहा है जीआई टैग आप जानते हैं कि नहीं, ये प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि आप जीआई टैग के बारे में जानते हैं या नहीं। तो जीआई टैग उसी को यहाँ लिखा गया जियोग्राफिक इंडिकेटर टैग। और ये कितने वर्षों के लिए दिया जाता है, ये कितने वर्षों के लिए दिया जाता है? तो दस ब-, दस वर्षों के लिए दिया जाता है। और पहली बार किस उत्पाद को दिया गया? दार्जिलिंग टी दो हज़ार चार में। कब दिया गया था? दो हज़ार चार में। इसरो के मानव रहित परीक्षण बेड का पूर्ण रूप क्या है? इसरो के मानव रहित परीक्षण बेड का पूर्ण रूप क्या है, से प्रश्न पूछ रहा है।
इसका फुल फॉर्म बताना वेड आर एल वी टी, यानी सिंपल आपसे प्रश्न पूछ रहा है कि R L V T D का पूर्ण रूप क्या है। तो इसका पूर्ण रूप आपको याद रखना पड़ेगा, ऐसा फैक्ट प्रश्न है। तो इसका पूर्ण रूप क्या है? Reusable satellite launch vehicle technology demonstrator इसका फुल फॉर्म है। और इसरो का स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर और उन्नीस सौ उनहत्तर में ही चौदह बैंक चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण होता है। <clears throat> उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार मानव चंद्रमा पे और उन्नीस सौ उनहत्तर में ही दादा साहब फाल्के पुरस्कार का स्थापना होता है। और इसरो का मुख्यालय कहाँ? कर्नाटक बेंगलुरु में। और स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला प्रश्न चलते हैं। म्यूरिएटिक अम्ल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो हम कल बताए थे म्यूकस नामक एक चिपा द्रव होता है पेट में, तो वो क्या करता है कि हम लोग जो खाना खाते हैं, खाना हम लोग को किसी भी टाइम खाए लेकिन एक टाइम में खाना खाना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे कई तरह की बीमारी हो, जैसे गैस में जो पेट में जो गैस बनता है वो भी बीमारी इसी कारण होता है। जैसे हम लोग खाना खाते हैं जस्ट उसके आधा घंटा बीस मिनट पहले जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है पेट में वो स्रावित होता है। क्यों? खाना को यानी भोजन को पचाने के लिए। तो भोजन को पचाने के लिए स्रावित होता है, लेकिन भोजन जाएगा ही नहीं, मतलब हम लोग टाइम पे खाना नहीं खाए तो पेट में जो परत होता है, परत पे क्या म्यूकस नामक चिपचिपा द्रव परत चढ़ा होता है, तो परत को क्या करेगा, हानि पहुंचाना स्टार्ट करेगा अम्ल, क्योंकि आपको मालूम कि अम्ल कितना शक्तिशाली होता है, पावरफुल, तो वो हानि पहुंचाएगा। डेली अगर आप टाइम पे खाना नहीं खाइएगा तो हानि पहुंचाएगा, धीरे धीरे परत को क्या करेगा, नष्ट कर देगा। और जैसे ही परत नष्ट हुआ तो गैस में क्या, पेट में क्या होता है, गैस बनना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप खाना टाइम पे नहीं खाता तो कोई भी टाइम खाना खाइए, लेकिन टाइम पे खाइए, इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और ये जो गैस का बीमारी है, अगर एक बार हो गया तो समझ लीजिए हमेशा आपको दवाई खाते रहना पड़ेगा, इसलिए आप टाइम पे खाना खाइए, बिल्कुल इससे आपको फायदा होगा। तो यही पूछ रहा है कि म्यूरी म्यूरिएटिक अम्ल का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो इसको हम बोलते हैं हाइड्रोक्लोर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्या बोलते हैं? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जिसको हम बोलते हैं H C L H C L. और सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four, nitric अम्ल एच एन ओ थ्री। राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2019 का लक्ष्य एक एस पी एफ का निर्माण करना है। एस पी एफ का पूर्ण रूप क्या? तो लैंग्वेज में इसलिए प्रश्न लिखता है कि जिससे आपका जो टाइम हो क्या हो, पास हो जाए पढ़ने में, टाइम को पास करना चाहता है, इसलिए प्रश्न को लैंग्वेज में लिखता है। यहाँ सीधा प्रश्न पूछ रहा है कि एस पी एफ का फुल फॉर्म क्या है, तो एस पी एफ का फुल फॉर्म क्या है? Sovereign pension fund, sovereign pension fund. तो अगला प्रश्न पे चलते हैं।
ये भी प्रश्न करेंट का 2019 के लोकसभा चुनावों के दौरान भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुनील अरोड़ा। सुनील अरोड़ा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सुनील अरोड़ा। और अभी भी यही है। अगला प्रश्न चलते हैं। और निर्वाचन, जो अभी बताया आपको कि निर्वाचन आयोग के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है, तो किसमें बताया गया? 324। किसमें बताया गया है? 324। और 324 से लेकर 329 तक निर्वाचन के ही बारे में बताया गया। जीपीआरएस का पूर्ण रूप क्या है? जीपीएसआरएस, जीपीआरएस तो जनरल पैकेट रेडियो सर्विसेज यानी सर्विस। अगला प्रश्न है, तो फुल फॉर्म आप नोट कर लीजिएगा, फुल फॉर्म पूछता है। हाल ही में अप्रैल 2019 में कौन सा बैंक दो अन्य बैंकों के विलय के बाद भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक बन गया? तो बैंक ऑफ बड़ौदा। और इसमें किस बैंक को विलय किया गया, ये प्रश्न पूछा था पिछले वाले शिफ्ट में हम लोग किए थे। तो किस बैंक का विलय किया गया था? विजया बैंक और देना बैंक। बैंक का नाम क्या है? एक है विजया बैंक, विजया बैंक और एक है देना बैंक। ये दोनों को किसमें मिलाया गया? बैंक ऑफ बड़ौदा में मिला दिया गया। और कब? 2019 में, यानी 1 अप्रैल 2019 को। तो यहाँ डेट लिखा गया 1 अप्रैल 2019, 1 अप्रैल 2019 को मिला दिया गया। और एक कैमा बड़ा बैंक बन गया, भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक। और भारतीय स्टेट बैंक का स्थापना कब हुआ था? 1955 में, इसको भी याद रखिएगा। और किस बैंक का नाम बदलकर किया गया था? भारतीय स्टेट बैंक, इंपीरियल बैंक। और इंपीरियल बैंक जो बना था तीन बैंकों को मिलाकर बना था, Kolkata bank of Kolkata, bank of Bombay, bank of Madras. Bharat के इनमें से किस राज्य में यूरेनियम का सबसे बड़ा भंडार मौजूद है? आंध्र प्रदेश। ये कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। क्रिकेट में गेंदबाजी की चाइना मैन शैली का नाम रखा गया है, यानी किसके नाम पे? तो नाम पे नहीं पूछा किसके नाम पे रखा गया, तो व्यक्ति का नाम पूछेगा तो नाम क्या हो जाएगा? रॉबिन्स।
रॉबिन्स नाम था प्लेयर का नाम। तो चाइना मैन गेंदबाज, स्पिन जो गेंदबाज होता है ना उसी को हम बोलते हैं चाइना मैन। तो भारत में चाइना मैन गेंदबाज के नाम से कौन जाना जाता है? कुलदीप। किसको जाना जाता है? कुलदीप को, कुलदीप यादव को। तो ये जो था कहाँ के व्यक्ति था? तो चीनी मूल के एक वेस्ट इंडीज के गेंदबाज के नाम पर, तो ये राइट हो जाएगा चीनी व्यक्ति। और नाम क्या है? रॉबिन्स। नाम क्या है? रॉबिन्स। तो जब रॉबिन्स था तो क्रिकेट में आप देखेंगे पवेलियन में, तो पवेलियन में जैसे ही समाप्त हुआ मैच तो ऐसा ही बाहर जा रहा था, तो एम्पायर ने बोला ओए चाइना मैन गेंदबाज। तो जहना से नाम क्या पड़ गया इसका? चाइना मैन गेंदबाज। तो स्पिनर को कहा जाता है चाइना मैन गेंदबाज। तो भारत में किसको हम बोलते हैं? कुलदीप यादव को। सीडीएमए का पूर्ण रूप क्या है? सीडीएमए, सीडीएमए तो code, code division multiple access. Full form क्या है? Code division multiple access. किसका फुल फॉर्म? सीडीएमए। तो फुल फॉर्म कंफर्म पूछेगा और आप कंप्यूटर से रिलेटेड फुल फॉर्म याद रखना भी, और जो आपको दे रहे हैं प्रोवाइड कर रहे हैं अभी वही फुल फॉर्म याद रखिए तो बहुत ज़्यादा आपको फायदा करेगा। कपास के रेशे, कपास के रेशों को बीजों से अलग करने की प्रक्रिया क्या कहा जाता है? तो जो कपास होता है तो उसमें बीज होता है तो हम लोग उससे अलग करते हैं, तो उस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं ये पूछ रहा है, तो उसको हम बोलते हैं ओटाई। क्या बोलते हैं? ओटाई। और धुनाई क्या होता है? तो धुनाई जैसे आप देखें गद्दा उद्दा बनता है तो उसको हम लोग भर के रुआ उसमें क्या करते हैं? धुनाई करते हैं। तो वह धुनाई कताई यानी जो काटते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्लैश एंड बर्न कृषि को क्या कहा जाता है? तो नया टाइप का प्रश्न है, डीपा। क्या कहा जाता है? डीपा। और झूम कृषि में क्या होता है? तो झूम कृषि में होता है कि यानी एक स्थान पे कृषि नहीं होता, कुछ दिन मतलब पेड़ पौधों को काट कर कृषि किया जाता, फिर कुछ दिन बाद वहां से मतलब दूसरे जगह स्थानांतरित, मतलब बदलते रहता जगह। झूम खेती मतलब घूम घूम कर, इस तरह से आप याद रखें। झूम खेती करने का मतलब घूम घूम कर खेती, झूम खेती। हम शॉर्ट में ऐसे ही याद रखें, झूम खेती यानी घूम घूम कर खेती, झूम खेती। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना डॉट के अंतर्गत आती है। प्रश्न ने पूछा कि जो दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना किसके अंतर्गत आती है? तो ये हो जाएगा राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन।
अगला प्रश्न है, माँ मामल्लपुरम, लिख रहा है मामल्लपुरम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो नाम से तो ये पता चल रहा है कि ये दक्षिण भारत का उत्सव होगा, और कहाँ का हो जाएगा? तो तमिलनाडु, तमिलनाडु, तमिलनाडु। और उत्सव से याद आता है भारत का क्लासिकल डांस। भारत में कुल कितने क्लासिकल डांस है? आठ। कितने हैं? आठ, यानी शास्त्रीय नृत्य कितने टोटल? आठ। कौन कौन पूछेगा? तो भरतनाट्यम जैसे हो गया, मोहिनीअट्टम हो जाएगा, कथकली हो जाएगा, कथक हो जाएगा, उड़ीसी हो जाएगा, मणिपुरी हो जाएगा और कुचिपुड़ी हो जाएगा, और एक सतरिया जो बिहू का नृत्य है, ये सब क्या है? क्लासिकल डांस। तो पूछेगा कितना है? आठ। भरतनाट्यम कहाँ का नृत्य है? तमिलनाडु। ओनम केरल, मोहिनीअट्टम केरल, कथकली केरल, यक्षगान कर्नाटक, कथक उत्तर भारत, सतरिया असम, बिहू भी कहाँ का? असम का। उड़ीसा, उड़ीसा कहाँ हो जाएगा? तो उड़ीसा मतलब उड़ीसा का हो जाएगा। और मणिपुरी मणिपुर का, ये सब नृत्य है। जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर वार्ता करने के लिए किस देश ने दुनिया की पहली अंडर वाटर कैबिनेट बैठक का आयोजन किया? तो ये करेंट का प्रश्न है, इसको आप याद रखिए, मालदीव। इनमें से किसे प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर की स्थापना का श्रेय जाता है? तो इसको नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। राजा नरसिंह देव प्रथम, राजा नरसिंह देव प्रथम, राजा नरसिंह देव प्रथम। और अशोक, अशोक महान के बारे में तो आप जान ही रहे। कलिंग युद्ध पूछता है कि कलिंग युद्ध कब हुआ? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, कहीं कहीं दो सौ बासठ भी देता है, तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। और एक कलिंग के किस अभिलेख में बताया गया? तेरहवां जो अभिलेख है इसके बारे में बताया, कलिंग के युद्ध के बारे में वर्णन है। कलिंग के युद्ध के बारे में वर्णन किस अभिलेख में अशोक है? तो तेरहवां। और ये कब हुआ? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। ईसा पूर्व देता है, ईस्वी देता है, तो ईसा पूर्व मारिएगा। और कौन लड़ा था? अशोक। और यह स्थित कहाँ है कोणार्क मंदिर? उड़ीसा में।
इनमें से किसका उपयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है? कोबाल्ट, तो ये आप आसानी से कर लीजिए। कोबाल्ट के समस्थानिक आयोडीन, घेंघा, यूरेनियम के समस्थानिक तो बम इस समय सब प्रयोग किया जाता है बम बारूद में, परमाणु बम इस समय यूरेनियम के समस्थानिक। ट्रैकिया मानव शरीर के किस तंत्र का भाग है? श्वसन तंत्र। किसका भाग है? श्वसन तंत्र। आज का लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, फिर से सुनिएगा, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड यानी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म भी पूछ लेता है, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा, एक प्रश्न इसी में बन गया। के लोगों में दर्शाया गया है, यानी प्रश्न पूछ रहा है कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है इसके लोगों में क्या दर्शाया गया, तो विशालकाय पांडा, ऑप्शन नंबर डी, यही है विशालकाय पांडा। इस तरह का इसको हम क्या बोलते हैं? विशालकाय पांडा। तो आज का जो भी प्रश्न हम लोग कलेक्ट किए थे सारा समाप्त होता है। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों पास शेयर करिए, डेली आप दो तीन दोस्त के पास शेयर करिए, तो ही हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा, जितना ज़्यादा आप सपोर्ट करिएगा उतना हम लोग ज़्यादा अच्छा से क्लास को करेंगे और मज़ा आएगा। साथ में जितना ज़्यादा रहेंगे उतना मज़ा आएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आई होप कि आपको सारा समझ में आ गया होगा। और कहीं भी कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, या टेलीग्राम चैनल पर कमेंट करिए या एसएमएस करिए, जो भी प्रॉब्लम होता है आप ज़रूर बताइएगा। तो जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।